तो मतलब वो जो आप गाड़ी ड्राइव करते हो, रास्ते में रुक जाते थे, मस्ती करते थे, हाईवे पे, गांव में चले गए, शहर में रुक गए, फोटो खिंचा ली, वैली देख लिया। अच्छी फैमिली फ्रेंड्स के साथ बढ़िया धमाकेदार एडवेंचरस ट्रिप कर सकते हैं, वो भी बजट में।
बजट में। Hello friends, welcome to travelling height.
हाँ जी, hello friends, welcome to Travelling Heights.
आज का टॉपिक क्या है पहले आप बताइए।
हाँ जी, आज हमारी वीडियो का जो टॉपिक है दोस्तों, बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है और इस वीडियो में आज हम डिस्कस कर सकते हैं कि आप मानो कि धरती के चारों ओर चक्कर लगाना है हमें और आपको भी लगवाना है और उसका पूरा बजट बताना है, फ्लाइट का, होटल का, कार रेंट भी करी उसका, मतलब पूरा हम कहाँ रुके, कहाँ गए, कितना खर्चा आया और किस प्रकार से जैसे हमने ये ट्रिप करी है उस प्रकार से आप एक अच्छी फैमिली फ्रेंड्स के साथ बढ़िया धमाकेदार एडवेंचरस ट्रिप कर सकते हैं, वो भी बजट में।
बजट में। पहले अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और वीडियो को पूरा देखना, बीच में स्किप मत करना। अगर आपने स्किप कर दी तो आप बहुत अच्छी जानकारी जो है वो मिस कर देंगे।
हाँ जी, वो ज़रूरी है दोस्तों, क्योंकि इसमें कई चीज़ें ऐसी हैं ना, अगर आप पूरा देखेंगे तो आपको मतलब पूरी चीज़ समझ में आएगी। और साथ ही साथ ये भी फैक्ट है कि जो हमारा जो वीडियो है ना, इसका एल्गोरिदम बढ़ जाएगा और इसकी जो एक्सेस है ज़्यादातर ज़्यादा लोगों के पास रहेगी। अगर ज़्यादा लोगों के पास रहेगी तो उससे क्या है कि हमें एक मोराल जो हमारा भी बूस्टअप होता है और आगे और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो बनाने में हम लोगों को एक एनर्जी मिलती है। ये फैक्ट है, ये रियलिटी है। अच्छा, आपको मैं एक और रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप हमारे इस चैनल के मेंबर भी बन सकते हैं। उसमें एक ज्वाइन का बटन आ रहा है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और जो फ्रेंड्स मेरे जो प्लेटिनम मेंबरशिप ज्वाइन करेंगे उनको मैं जो है पर्सनल जो एक टूर के बारे में, फ्लाइट्स के बारे में या वीज़ा के बारे में कैसे अप्लाई करना है, एक पर्सनल मैं लाइव सेशन उनके साथ करूंगा। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं आइटनरी।
आज हाँ आइटनरी डिस्कस करेंगे। पहले आप हमें आप आइटनरी के बारे में बताइए।
हाँ जी, तो आइटनरी का मतलब है कि मैं आपको ब्रॉडली बताता हूँ कि यहाँ हमने स्टार्ट किया भैया दिल्ली से। दिल्ली से गए थे हम Japan, ओके। Japan में गए हम टोक्यो, टोक्यो से हम टोक्यो में रहे और साथ में हम गए माउंट फूजी। फिर हम आगे गए टोक्यो से फ्लाइट लेके गए हम लॉस Angeles, US में, waste में, मतलब USA क्या हम दोनों पार्ट कवर करने वाले हैं, वेस्ट भी और ईस्ट भी।
USA, Los Angeles,
वेस्ट में लॉस एंजलिस गए, लॉस एंजलिस के बाद गए हम वो कैसीनो वाला शहर Las Vegas में गए।
Las Vegas
लास वेगस से हम गए जहाँ पर सिलिकॉन वैली है, कंप्यूटर वाले दोस्तों को सभी को पता है, वो था सैन फ्रांसिस्को। सैन फ्रांसिस्को में गए और सैन फ्रांसिस्को के बाद हमारी जो शुरू हुई वो कार वाली एडवेंचरस रेडवुड फॉरेस्ट वाली रोड ट्रिप।
road trip,
वो रोड टूर जंगलों से पैसिफिक कोस्ट हाईवे से होते हुए हमने पहला स्टे लिया था, वो था यार मेयर फ्लैट्स। उसके बाद ये टाउन का नाम है, गांव का एरिया है बड़ा है। उसके बाद हम गए थे क्रिसेंट सिटी, लाइट हाउस था वहाँ। क्रिसेंट सिटी के बाद हमने सिएटल पहुँचना था, नहीं पहुँच पाए, लेट हो गए, रास्ते में रुक गए थे ओलंपिया। सिएटल से पहले आता है ओलंपिया, वो मोटल 6 में रुके थे ना, याद होगा ओलंपिया। फिर उसके बाद सिएटल, सिएटल के बाद हम गए Canada में एंटर किया। फिर हमने Canada में हमने वैंक्यूवर, सरी, उसके बाद 4-2 दिन वहाँ रुके। फिर आगे निकल गए हम बैंफ नेशनल पार्क, और रास्ते में हमने लगाया था टेंट।
tent,
और उसके बाद बैंफ जो डाउनटाउन में गए, golden sky bridge, हाँ golden sky bridge adventurous park.
local area मतलब घूमा हमने,
और फिर बैंफ से वापस आए हम। फिर हम एक दिन सरी में रहे, लोकल एक्सप्लोर किया। और उसके बाद वापस इसमें यूएस में एंटर किया कार से, सिएटल आए। सिएटल से फिर हम गए बफलो, बफलो से हम गए कहाँ, Niagara Fall town है वहाँ, नायग्रा फॉल में रहे यूएस साइड।
Niagara fall.
फिर हमने एंटर किया रेनबो ब्रिज से Canada में, है ना, रेनबो ब्रिज से पैदल चलकर गए थे।
हाँ, Canada में गए थे, पैदल चल के गए, वो बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस था हमारा।
हाँ, तो Canada में देखने के बाद फिर दोबारा यूएस में आए और यूएस न्यूयॉर्क में गए, तो न्यूयॉर्क में रहे।
फिर हम गए न्यूयॉर्क में,
फिर न्यूयॉर्क से हम आए वापस दिल्ली।
हम वापस आ गए दिल्ली।
तो मतलब ईस्ट में गए, ईस्ट से वेस्ट में गए, वेस्ट से फिर इधर से ऊपर से धरती के ईस्ट में आए। तो धरती के चारों चक्कर हो गया ना अपना पूरा। तो ये था हमारा जो आइटनरी हमने जो है इस प्रकार से ये हमारी रही आइटनरी।
और अभी हम डिस्कस कर लेते हैं फ्लाइट्स के बारे में, कौन सी फ्लाइट्स ली और कहाँ कहाँ से फ्लाइट्स ली।
यस फ्लाइट, हाँ, और उसका एक्सपेंसेस भी बताएंगे आपके साथ, तो आप बाद में हाँ वो टोटल आप करते रहना, मैं आपको बताऊंगा टोटल कितना खर्चा आया।
हाँ जी, बजट में फ्लाइट्स
तो अभी जो फ्लाइट है हमारी मैं बताता हूँ, यहाँ से न्यू दिल्ली से थी हमारी टोक्यो, वो एक ही फ्लाइट बुक करी थी हमने, सेम PNR number पे मल्टी सिटी डाल के हो जाती है। तो यहाँ से टोक्यो बुक करी, टोक्यो में हमने लिया था 5 डेज का स्टे। वही फिर आगे फ्लाइट हमें कनेक्ट करती थी लॉस एंजलिस, लॉस एंजलिस LA में गए हम।
लॉस एंजल्स में।
तो वो हमारी जो फ्लाइट का खर्च, Japan एयरलाइन की फ्लाइट थी, अच्छा ये बताना जरूरी है, Japan एयरलाइन से गए थे हम। आगे उन्होंने अमेरिकन एयरलाइन के साथ उनकी कोड शेयरिंग थी, तो आगे वो अमेरिकन, लेकिन हमारे कस्टमर थे Japan एयरलाइन के। हमारा इसमें जो खर्चा आया वन वे का, दो पे टिकट बुक करवाई थी, क्रेडिट कार्ड 5-5 हज़ार का डिस्काउंट डाल के मुझे मिली थी 47,000, मेरी शायद 49,000 की, आपकी 47,000 की थी। तो ये मानिए कि आप 47, 49,000, 50 के अंडर हमारी जाने की फ्लाइट हुई, जिसमें टोक्यो भी हो गया, टोक्यो से LA तक हम पहुंच गए।
हम्म।
ठीक। अब उसके बाद हमारी जो फ्लाइट है वो अभी रिटर्न की भी डिस्कस कर लेता हूं मैं। रिटर्न से पहले एक डोमेस्टिक फ्लाइट हमने ली सिएटल से। सिएटल से हम आए थे बफलो, क्योंकि वो पूरा लगभग 7-8 घंटे की फ्लाइट है, वो बहुत बड़ा अमेरिका है, ईस्ट से वेस्ट में आए हम। तो उसमें हमारा खर्चा आया था पर पर्सन 12,000 रुपया। अमेरिकन एयरलाइन की वो फ्लाइट थी, 12,500। फिर आप बताइए कि उसके बाद हमारी जो वापसी की फ्लाइट थी, रिटर्न फ्लाइट, जो कि कुवैत एयरलाइन की फ्लाइट थी, वो हमारी न्यूयॉर्क से फ्लाइट थी।
हाँ जी।
न्यूयॉर्क से वो न्यू दिल्ली, और उसका एक हॉल्ट था कुवैत के अंदर, वहाँ चेंज था, लेओवर था हमारी फ्लाइट का, फ्लाइट चेंज थी। वो हमें फ्लाइट पड़ी थी अराउंड 49,000 पर पर्सन। तो अगर ये सारा लगाते हैं ना हम, अगर मान लो उसको जाने आपके 50, आने के 50, और वो लोकल जो ली 12,000 की, तो आप मोटा मोटा मानिए 1,12,000 में हमारी डोमेस्टिक फ्लाइट भी होगी, जाने की होगी, आने की होगी, और टोक्यो भी हो गया, Japan भी हो गया, अमेरिका भी हो गया। ये हमारा फ्लाइट का खर्चा।
पूरे बजट में।
हाँ, ये फ्लाइट का पूरा मतलब 1,12,000 का मान लीजिए एक आदमी का खर्चा फ्लाइट का।
ठीक है, अभी आप होटल भी बता दीजिए बजट में।
बिल्कुल बिल्कुल। अब होटल का बजट भी मैं बताता हूँ, क्योंकि देखो बजट हम जो ट्रिप डिस्कस कर रहे हैं ये लग्जरियस ट्रिप के बारे में बात नहीं कर रहे हैं हम, तो बह रहे हैं बजट में, क्योंकि हमारे पास इतना बड़ा पैसा नहीं था कि हम ऐसे उलझुल वेस्ट करें। और इसमें हमने होटल में देखो टोक्यो में जो रहे हैं हम, 4 दिन की हमारी नाइट बुक थी टोक्यो शहर में, वो हमारी 8,000 पर नाइट थी, 32,832, 32,000 हमारा लगा।
हाँ जी।
तो आप इसका एक पर्सन का साल आधा आधा निकाल लीजिए, वो हम डिस्कस कर रहे हैं ना, आप आधा निकलेगा 16,000 हो गया।
हम्म।
और एक हमारा वेस्ट हुआ नाइट का, वो माउंट फूजी सुबह जाकर वापस आने का प्रोग्राम था, हमें बस नहीं मिली, लेट गए, तो जिसके कारण हमें वहां रुकना पड़ा।
हाँ, क्योंकि हम चले गए थे माउंट फूजी, हमें वहाँ पे नाइट स्टे करना पड़ा।
और वो होटल ऐसा मिला बहुत महंगा था, वो अलग ही एक्सपीरियंस था, हालांकि उसमें बड़ा डिफरेंट टाइप का एनवायरनमेंट था, कभी वो डिस्कस करेंगे आपसे। वो 12,000 पर नाइट हमें वो मिला, 25,500 कितना था वो जैन हमें Japan का, तो हमें इंडियन करेंसी में 12,000, मैं इंडियन करेंसी में डिस्कस कर रहा हूँ सारा सारा पैसा। तो ये हमारा रहा होटल का खर्चा। यहाँ अच्छा होटल के नाम बता देता हूँ मैं जल्दी जल्दी आपको। यहाँ हम Japan में रहे थे होटल लाइव मैक्स में, ठीक।
हाँ जी।
और जो LA था हमारा वो होटल उसमें Highland, Hollywood Highland metro station के सामने होटल था, उस हॉस्टल था वो वॉक ऑफ the fame, जिसको सेम सन भी बोलते हैं वो, हाँ उसमें हम रहे हैं 3 नाइट।
सेम सन, वो बिल्कुल रेलवे स्टेशन के है ना सामने था।
हाँ, और उसका जो उसका नाम था ना, उसमें जो हमारा लगा था वो 3 नाइट का 28,000 रुपया लगा था हमारा, ब्रेकफास्ट के साथ, और किचन थी, हमने खुद वहाँ खाना बनाया।
नेक्स्ट हम गए थे लास वेगास में, वहाँ तो 6500 में मिला था। और हमारे होटल का नाम था हॉर्स शू होटल, जिसमें कसिनो सारा वो जिम और बढ़िया बढ़िया स्विमिंग पूल सब कुछ था वो, ठीक है। उसके बाद हमारा सैन फ्रांसिस्को में था होटल फिट्जराल्ड नाम से था वो, यूनियन स्क्वायर स्टेशन के पास है वो, ठीक है। सिटी के अंदर जो हमारे सारे होटल ना बिल्कुल सिटी डाउनटाउन में थे, क्योंकि नहीं तो बड़ा टाइम वेस्ट होता है बाहर से आने का, पैसा थोड़ा सा उसमें ज़्यादा लगता है।
सिटी के अंदर थे।
और वहाँ हमारा पड़ा था वो हमें $90 मानिए कि आपको वो 7,500 पर नाइट पड़ा है हमें कपल के लिए, तो वो ब्रेकफास्ट के साथ है वो भी।
हाँ जी।
अच्छा, तो ये था हमारा सैन फ्रांसिस्को में। सैन फ्रांसिस्को हाँ 3 नाइट रुके सैन फ्रांसिस्को में, 3।
वहाँ पे हम 3 नाइट रुके थे ना, 3 नाइट
उसके बाद हमने जो रहे थे वो जो जंगल में रहे थे ना, मेयर फ्लैट और मेयर इन में रहे थे, 18th century इन, वो रेडवुड फॉरेस्ट में पड़ती है चलते चलते पैसिफिक कोस्ट में। उसका $90 वो भी मानिए 7,500 के आसपास लगा हमारा। और फिर हम गए थे क्रिसेंट सिटी, वहाँ बड़ी सस्ती मिल गई थी हमें, घूम के बार्गेनिंग करके ली थी हम। पैसिफिक इन है क्रिसेंट सिटी में, वहाँ रुके थे हम, और वो हमें $66 में, ठीक है, तो $66 में हमें मिली थी वो। इन टाइप है, सारा फैसिलिटी थी, अच्छा स्टैंडर्ड का था उनका। फिर हम होटल में रुके थे, हाँ ये $66 आप मान लीजिए कि 5,000 के आसपास पड़ेगा।
होटल 6।
और फिर हम होटल 6 में रुके थे, ओलंपिया सिएटल से थोड़ा पहले एक टाउन आता है, वो भी हमें 5,500 के आसपास वो पड़ा था अकोमोडेशन। ये भी बिना अकोमोडेशन के सिर्फ कॉफ़ी थी।
और ये जो मोटल है ये लगभग हर सिटी में ही है, वहाँ अगर तुम जो भी हाईवे चलते हो तो कोई भी बीच में।
हाँ, हाईवे पे चलते हैं ना, बड़े इन मिलते हैं, मोटल मिलते हैं। ये तो हमने बुकिंग ही नहीं करवाई थी एडवांस में, ये बड़े शहरों की बुकिंग करवाई थी, ये बुकिंग नहीं करवाई। और मैंने देखा कि ये यार सस्ते ही पड़े हमें, महंगे नहीं पड़े। सिर्फ Japan वाली जो एक एक्स्ट्रा लगी ना वही बस थोड़ा महंगा पड़ा, बाकी कुछ नहीं।
और हमने तो कार रेंट भी करी थी,
अच्छा, इससे पहले एक और था आगे। अच्छा, मैं कुछ ये बता दूं, ये हमने ना होटल की बुकिंग हमारी थी सिर्फ 21 दिन की, 2 दिन हमारा था ट्रैवल बस के, एक दिन फ्लाइट में था, एक दिन बस में था। और 6 दिन जो हम रहे ना Canada में, वो हमारा था free.
वो हमने, हाँ
Free in the sense कि मेरा ब्रदर इन लॉ है, उसके पास रहे हम 4 दिन, और एक दिन रहे हम टेंट में, एक दिन हमने एक और कहीं जुगाड़ किया था, तो वो हमारा फ्री था। तो इसलिए हमारा 21 डेज का हम बजट बता रहे हैं आपको, ये 30 डेज की हमारी ट्रिप थी।
हाँ जी
तो नायग्रा फॉल टाउन में जो हमारा बॉर्डर के ऊपर होटल था, उसका नाम,
बिल्कुल बिल्कुल, वो Canada से हमें दिखता था इधर, है ना।
हाँ इधर से Canada से दिखता था बिल्कुल, तो उसका नाम था विंदाम गार्डन। वहाँ हम रुके थे एक नाइट के लिए, वो 9,000 उसमें हमें पर पे डे भी आया विदाउट ब्रेकफास्ट। वो महंगा था क्योंकि उसकी लोकेशन बहुत अच्छी थी, होटल भी अच्छा था, स्विमिंग पूल वगैरह सारा था उसमें। और उसके बाद हम रहे हैं न्यूयॉर्क में।
न्यूयॉर्क में
न्यूयॉर्क में बहुत हॉस्टल महंगे हैं, होटल बहुत 35-40 हज़ार भी आम रेट है वहाँ पर आम होटल का। वैसे तो 1-1 लाख 2-2 लाख वाले हैं। हम तो रहे थे भैया सस्ते में, 13,500 में मिला था हमें, 13,500 पर नाइट।
सस्ता भी वो बहुत महंगा था हमारे लिए।
USA में सबसे महंगा होटल है वहाँ रहा वो।
और वो 13,500 पर नाइट वाला हॉस्टल YMCA, तो वो YMCA में हम रुके हैं।
हॉस्टल उसका नाम भी बता दीजिए ना हॉस्टल का।
और YMCA central park के पास 59th Columbus circle metro station के बिल्कुल पास है वो, 8th Avenue और 63rd street से उसकी एंट्रेंस है। चलिए आगे।
तो अभी हमने बात करनी है, रह गई है हमारी के कार के बारे में। हमने कार भी रेंट करी थी।
हाँ, कार रेंट करी थी हमने, तो कार रेंट एक तो नई कार मिली थी हमें, शेवरलेट की बढ़िया लग्जरी कार थी, बड़ी कार, और वो मिली हमें सैन फ्रांसिस्को से ली थी हमने और सिएटल में छोड़ी थी, 10 दिन के लिए थी हमारे पास। वो हमें 37,000 समझा, आप 38,000 मानिए, 38,000 हमारा लगा कार रेंटल में दूसरे शहर में छोड़ने का। ठीक है, अब कार के अंदर कुछ और डालना पड़ा होगा ना, फ्यूल वगैरह।
हाँ, तेल वगैरह भी तो डालना पड़ा है ना।
हाँ तो पूछो ना भैया, पूछते नहीं।
<laughs> तेल का भी बता दीजिए आप प्लीज।
हाँ, जो तेल है ना, तेल का हमारा पड़ा है 20,000। अब कार रेंटल है हमारी मान लो 38,000, इसको आधा कर लीजिएगा आप एक पर्सन पे, 4 पर्सन होंगे तो उससे और खर्चा कम आ जाएगा, क्योंकि 4 में भी उतना ही लगना है, 5 में भी उतना ही लगना है कार में। तो जो हमारी थी दूसरी बात, तो क्या कर रहे थे हम, इसका तेल 20,000 के आसपास तेल लगा, 5,000 किलोमीटर गाड़ी चलाई थी। अच्छा, और Canada तक आगे भी उसी गाड़ी में गए थे हम।
और हम बात कर लेते हैं फूड के बारे में।
हाँ, फूड में देखो हमने ना कुछ तो हम लेके नहीं गए थे,
हाँ, लेके गए थे हम हल्दीराम के रेडी to eat.
हाँ ready to cook, तो यहाँ यहाँ हमें मिलता था कुछ, काफ़ी दिन हमने उसमें चलाया भी।
हाँ, उसके साथ
ब्रेकफास्ट लगभग हम होटल में करते थे, और जहाँ नहीं मिलता था वहाँ से हम डिपार्टमेंटल स्टोर से दूध कॉफ़ी तो हमने ले ही ली थी, ब्रेड श्रेड लेके, हाँ
कुछ ना कुछ ले लेते थे। लगभग वो क्या बोलते थे, माइक्रोवेव वगैरह मिल जाते हैं, और कॉफ़ी वगैरह वो हमने खुद भी खरीद के रखी हुई थी। कॉफ़ी बना लेते थे, ब्रेड वगैरह बटर वगैरह लगाया और ब्रेकफास्ट हमारा हो जाता, साथ में फ्रूट्स वगैरह ले लेते थे।
हाँ जी, दूध ले आते थे, हाँ बस फ्रूट फ्रूट खाते रहे। और साथ में हम तो ड्राई फ्रूट लेके गए थे, रात को भिगोते थे, सुबह खाते थे, 1-2 दिन भूल गए।
वो जरूर लेके जाओ आप, साथ में थोड़े बहुत सप्लीमेंट भी ले जाओ।
हाँ, वो उसमें अच्छा रहता है कि एक बॉडी को एनर्जी पूरी मिलती है, तो इस प्रकार से। लेकिन फिर भी मैंने खर्चा लगाया, कभी बीच में इसमें एक एक दिन हम इंडियन फूड यूज़ करते रहे हैं, कई एक जगह बहुत महंगा मिला था नायग्रा फॉल में तो, और बाकी ये न्यूयॉर्क में बढ़िया मिला था सस्ते में, उसकी एक वीडियो अलग से है न्यूयॉर्क में अच्छे फूड की।
नायग्रा फॉल में तो बहुत ही महंगा था।
तो वो हमें लगभग 1500 रुपया हमारा एक पर्सन पे पर दिन फूड का खर्चा आया है। वो आप मल्टीप्लाई कर लीजिएगा जितने दिन का आप जाएंगे।
तो हमने लोकल ट्रांसपोर्ट भी यूज़ करी थी, लाइक ट्रेन, बसेस वगैरह, उसके बारे में बता दीजिए।
हाँ, जैसे पहले सैन फ्रांसिस्को पहले तो हमारे पास गाड़ी नहीं थी, तो हमने मेट्रो वगैरह भी यूज़ करी है। तो उसमें जो खर्चा आया है ना लगभग हमारा, वो मैं आपको एक बार मुझे खोलने दीजिए, मैंने इसमें नोट कर रखा है। उसमें जो मेरा लोकल ट्रांसपोर्ट में जो खर्चा है ना, वो पर पर्सन मैंने जोड़ा है 7,000 के आसपास आया है। तो ये आप मान लीजिए पर पर्सन है 7,000, ठीक है। और फूड में जो मैंने सारा बनाया था ना, वो 31,500 रुपया लगा था हमारा। 21-22 दिन का हमने किया था, 5-6 दिन हमें कम्प्लीमेंट्री मिला फूड। और होटल का जो हमारा खर्चा पर नाइट पर पर्सन आया है वो 91,250 आया है।
और अच्छा, एक और फ्लिक्स बस के बारे में भूल जाते हो यार आप।
हाँ, फ्लिक्स बस के बारे में बता दीजिए।
हाँ, तो फ्लिक्स बस भी हमने भैया ली है इसमें, वो भी एक्सपीरियंस लेना था। फ्लिक्स बस हमने ली थी, एक तो ली है हमने जब अच्छा हम गए थे LA से लास वेगस, है ना, वो ट्रेन थी पुरानी, वहाँ देखी रास्ते में रुके थे, तो वो हमें पड़ी थी 4200 में।
हम्म हम्म।
और फिर हमने ली थी एक और जगह से ली थी हमने फ्लिक्स बस। अच्छा हाँ, जब हम लास वेगस से सैन फ्रांसिस्को गए थे, ओवरनाइट जर्नी थी, वो लगभग हमारी 8000 की थी, 7000 की। और एक 4000 की और थी जब हम नायग्रा फॉल से न्यूयॉर्क में आए। तो 3 फ्लिक्स बस थी, एक पर्सन का पड़ा था फ्लिक्स बस का हमें 15,000 रुपया, ठीक है।
हाँ,
तो ये हो गया आपका फ्लाइट का 1,12,000, फ्लिक्स बस का 15,000, होटल्स का हमारा लगा 21 दिन का एक पर्सन का 91,250, कार रेंट का 20,000 एक पर्सन का, गैस का मतलब पेट्रोल का 20,000 एक पर्सन का, फूड का 31,500, लोकल ट्रांसपोर्ट का 7,000। ये सारा अगर हम खर्चा काउंट करते हैं तो ये 3 लाख से कम आता है, लगभग 2,86,000 2,90,000 खर्चा आता है पर पर्सन।
पर पर्सन।
30 दिन, आप 21 दिन लगा लो, आगे का फ्री सब था, तो ये इतना। और 3 कंट्री हम घूम के आए हैं। अच्छा, एक साथ में वीज़ा की फीस भी मैं बता देता हूँ ताकि आपको पूरा आइडिया आ जाए। USA का वीज़ा जो हमें मिला था अभी 15,000 है, हमारा पहले की फाइल थी तो वो 13,000 थी हमारे यूएस वीज़ा की फीस। Japan का वीज़ा बहुत सस्ता है, अगर USA का मिल जाए तो Japan के थ्रू जाओ भी सस्ते में, 500 रुपये का वीज़ा है। अगर बाई कोरियर सारा कुछ भी कराओगे तो 1700 रुपया लगता है। Japan का वीज़ा बहुत सस्ता है, मिल जाता है आसानी से।
हम्म।
और Canada का वीज़ा, अगर आपके पास USA का वीज़ा है तो can plus में आते हैं, Canada का वीज़ा आसानी से मिल जाता है 12,000 में। तो मतलब ये सारे वीज़ा की कॉस्ट जो हमें पड़ी थी, Japan वाले में तो घर बैठे ही आ गया था 26,750 रुपये ये वीज़ा की फीस। तो ये भी मिला दो आप, और 290 पहले था अपना, तो आप मिला के लगा भी दो, नहीं ये 10-10 साल के वीज़ा है, कितनी बार भी जा सकते हो। तो अगर इनको आप 10,000 लगाओगे, क्योंकि अगली बार भी तो जाना है ना, सारा वीज़ा की फीस एक बार थोड़ा लगाओगे, तो ये 3 लाख रुपए में पड़ता है। आप 3,20,000 लगा लो, 3,20,000 में अब 3 कंट्री घूम के आए, वो भी कैसे, Canada, वो Canada USA जो कि एक्सपेंसिव, सुपर एक्सपेंसिव कंट्रीज है। तो ये हमारा प्लान था। अच्छा, इसमें हमने कुछ एक्टिविटीज भी करी थी।
हाँ, एक्टिविटीज भी हम वो गए थे ना, क्या नाम था उसका, गोल्डन ब्रिज।
एक तो गोल्डन, हाँ वो $85 था, उसमें वो सारे स्विंग्स वगैरह और सस्पेंशन ब्रिज बढ़िया था।
Golden bridge. हम्म।
और एक स्टैचू ऑफ लिबर्टी में हमारा जो क्रूज का था $25, ये था।
हाँ,
बाकी और तो देखो, और कुछ हमने वो रेडवुड फॉरेस्ट में गए थे, ड्राइव थ्रू करा था ट्री के बीच में से, उसमें थोड़ा पैसा लगा था।
वो अपने आप में एक एडवेंचर था।
हाँ, तो मतलब वो जो आप गाड़ी ड्राइव करते हो रास्ते में रुक जाते थे, मस्ती करते थे, हाईवे पे, गांव में चले गए, शहर में रुक गए, फोटो खिंचा ली, वैली देख लिया।
तो ये बड़ा गाने चला लिए, एक जगह से बोला ट्रैफिक जैम था एक जगह पे, हमने वहाँ डांस भी कर लिया। तो ये सारी चीज़ें करी हमने, तो बढ़िया मजा आया यार। तो ये एडवेंचर हो जाता है, ये रियल एडवेंचर हो जाता है। तो ये सारा खर्चे में हमने अगर 3 लाख में खर्चा कर लिया है, तो 3 कंट्री बढ़िया घूम लिए हैं। एक पर्सन का खर्चा बता रहा हूँ, Japan और Canada और USA घूम लिया है। तो ये अच्छा है, ये हमारा एक्सपीरियंस है। आपको हमारे अगर एक्सपीरियंस अच्छा लगा होगा तो भैया अब तक तो वीडियो को लाइक करना बनता है, आप भूल जाते हैं लाइक करना, तो लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए।
और शेयर भी कर दीजिए और हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को ज़रूर देखें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर।
तो ये पूरा देखना भैया, जिन्होंने पूरा नहीं देखा दोबारा जरूर देखना यार।